ये मुझे अभी पता चला कि कोविशील्ड में कुछ ज़्यादा ही दर्द होता है, कोवैक्सीन में नहीं होता। मैंने कोवैक्सीन लगवा ली थी, लेकिन जब मैंने घर के मेंबर्स के लिए अभी बुक करी तो वो कोविशील्ड बुक हो गई और बेचारे बहुत दर्द में भाई। I am evil everywhere literally, not just for AEW fans bro. तो yes, so my champions of the world, मैं हूँ 3dxchetan and bro Monday Night Raw पे मेरे को वीडियो बनानी थी। Maybe maybe not, because Raw का ऐसे ही यार, अभी तो थोड़ी मेरे को अच्छी लगती है, फिर अगले दिन बेकार हो जाती है। ये वाली रॉ मैंने देखा है काफ़ी लोगों को पसंद आई, but it was not that much for me. एक चीज़ मैंने रियलाइज करी है that there is worst thing, AEW fans की बात नहीं कर रहा हूँ, if there is worst thing that can happen to you is कि आप गॉटलेंट मैच में और आपके सामने न्यू डे हो। भाई क्या लड़ती है यार गॉटलेंट मैच में न्यू डे। वो तो अच्छा हुआ कि इस बार हार गई वो थैंकफुली, बट एटलीस्ट उसकी वजह से हमें लैशली और ओमोस के बीच भी तो भिड़ंत देखने को मिली। भाई लोग पागल हो गए थे यार। अच्छा था वो मोमेंट, अच्छा था, मतलब मोमेंट तो यार बढ़िया ही थे मेरे हिसाब से। अगर मोमेंट अच्छे हो तो मजा आ जाता है, लेकिन इस मैच के एंडिंग में काफी बढ़िया मोमेंट थे, स्पेशली तब जब रैंडी ऑर्टन ने आरक्यू मारी, because extreme rules में Randy Orton is facing Lashley for the championship, और वो भी एज अ बेबी फेस। भाई कौन नहीं चाहता अब रैंडी ऑर्टन पे चैंपियनशिप आए जब वो ऐसे बेबी फेस में, और स्पेशली जब हमें पता है कि वो भी इस समय 15 टाइम, 16 टाइम और फिर मे बी 17 टाइम के लिए भी आगे बढ़ सकते हैं फॉर द चैंपियनशिप। सो या बाकी वुमेन्स डिवीजन में भी इतना कुछ खास नहीं था। शार्लेट एंड एलेक्सा ब्लिस का मैच देखने को मिल सकता है प्रोबेबली, मतलब मिल सकता है क्या है, मिलेगा ही। और रॉ का भी मैंने सुना था कि क्या बोलते हैं, विंस मैकमैहन अवेलेबल नहीं थे, मतलब इस बार ब्रूस प्रिचर्ड ने हैंडल कर रहा था रॉ को, विंस मैकमैहन इधर उधर छोटे मोटे चेंजेस कर रहे थे, because of course जब फैंस की तरफ से इतना पसंद किया गया ऑल आउट पे पर व्यू, उसके अगले ही दिन आप पे नजर होती है कि अब आप क्या करोगे। I don't know, there is a thing, AEW जो भी करेगी अगले दिन कमेंट ये होता है अब तुम करके दिखाओ क्या करोगे। तो इसीलिए विंस मैकमैहन को पता है प्रेशर उन पे था, बट मुझे तो नहीं लगता कि कुछ ज्यादा, अ, कमाल कर पाए होंगे। हाँ, स्मैकडाउन तो चलेगी, स्मैकडाउन तो मुझे लगता है कि जब तक Roman Reigns चैंपियन है he will carry that shit. और अभी तो भाई साहब ब्रॉक लेसनर भी आने वाला है, इमेजिन। ऑल्सो एशमैन ने लिखा है कि which four anime you watch bro. भाई मैंने जो चार एनिमे देखे, सबसे पहला तो Death Note, Fairy Tail, One Punch Man. One Punch Man इसीलिए क्योंकि वो छोटा था, और अभी recently Hunter x Hunter finally खत्म कर दिया। एंड I realise कि यार उसकी एंडिंग नहीं है ना। <laughs> यार ये मैंने एनिमे क्यों देखा, मुझे लगा ये खत्म हो गया है, वो खत्म ही नहीं हुआ। लेकिन वो जो काइमेरा एंट वाला आर्क था ना, वो बड़ा ब्यूटीफुल आर्क था। वो मैंने अगर मिस कर दिया होता तो मैं अपने आप से बहुत गुस्सा होता, क्योंकि शुरू में मैं मिस करने वाला था, इतनी बोरिंग लग रही थी वो काइमेरा एंट वाली आर्क। मैंने कहा ये क्या स्टोरी है। फिर जब 8 9 10 कंसेक्यूटिव एक ही साथ अलग-अलग पार्ट्स दिखाने होते हैं तो उसके लिए वो बिल्डअप करना पड़ता है। So I understand that. Nakul Kardam ने लिखा है W W rest in peace, yeah of course. Tanmay Chaudhary ने लिखा जो भी हो wrestling में मजा आ रहा है। एंड I think ये मैंने ट्विटर पे भी लिखा था ब्रो, कि 2017 और 18 ऐसे टाइम था जब मैंने डब्ल्यू मतलब चैनल के लिए देख रहा था। 2016 वाज गुड because draft वगैरह हुआ था, but 2017 and 18 was not that great. मैं इसीलिए देख रहा था सिर्फ क्योंकि मैं वीडियो डाल रहा था। अगर मैं वीडियो नहीं डालता तो शायद मेरे को नहीं लगता मेरे पे कोई भी मोटिवेशन होती डब्ल्यू डब्ल्यू देखने की। So for that reason I think AEW के आने के बाद से फिर चाहे आप AEW वाला स्टाइल पसंद करते हो या डब्ल्यू डब्ल्यू वाला स्टाइल, दोनों में मज़ा आ रहा है और लाइक आपके पास कुछ है एंजॉय करने के लिए। अगर आप वर्क रेट वाली wrestling पसंद करते हो आप AEW देखो, अगर आप लार्जर देन लाइफ सुपरस्टार वगैरह वाली देखते हो तो फिर आप WWE देखोगे। So for wrestling industry I think AEW को तो thank you करना चाहिए। अदरवाइज I can agree कि बहुत सारे चेंजेस जो WWE में हुए हैं वो नहीं होते यार, बहुत सारे चेंजेस डेस्परेशन में लिए गए हैं। कुलदीप ने लिखा है कि यंग बक्स ने तो सारा मूव्स को मजाक बना दिया, and he is not the only one जिस जिन्होंने ये लिखा। एंड सरप्राइजिंगली इस बार मेरे को <laughs> इनका मैच अच्छा लगा था स्टील केज वाला। अगेन जैसा मैंने कहा कि इनका स्टाइल ही वही है। हाँ ये अलग बात है कि वो दूसरों के फिनिशर्स का मजाक बना देते हैं, पर ठीक है यार, जब कॉपीराइट स्ट्राइक का चक्कर ही नहीं है तो फिर मारो। अब सैंटिनो मेरालो को बोलो तुम टोमस्टोन मारोगे अपने हाथ से, क्या मजा आएगा। ऑल्सो यंग बक्स की बात छिड़ी है तो मैं एक और चीज बता देता हूँ कि यंग बक्स का ये वाला मैच देखने के बाद मेरे को ऐसा रियलाइज हुआ कि यार ये बंदे ना इतने सारे मूव्स मार के बहुत गलत करते हैं, because उनका कैरेक्टर जो अब बना है, पहले तो वो जो कपड़े में आते थे वो बेकार था, बट जब से ये केनी ओमेगा के साथ अभी वाला जो अलाइनमेंट हुआ है और अलग-अलग कलरफुल कपड़े पहन के आ रहे हो, जिस तरह से रिएक्शंस देते हैं, मेरे को लगता है कि जो ट्विटर पे इनके साथ इंसिडेंट हुआ था ना उसके बाद से बहुत चेंज हुआ है मैसिवली, और उसकी वजह से ये अगर फेस होते तो मेरे को लगता है उतना नहीं चलते, but as a heel I think ये उनके पर्सोना में बहुत तगड़े से फिट हुआ एंड जो वो करना चाहते थे इन रियलिटी वो उनको कैरेक्टर में करने को मिल रहा है, इसलिए वो और उभर के आ रहा है। सो, अगर वो I think moves पे ध्यान दे दे कि भैया थोड़ा ऐसे मजाक ना बनाओ, I think young बक्स बहुत बढ़िया टीम है। एंड काफी अजीब लग रहा होगा ना कहते हुए, because I actually didn't like Young Bucks. वो जब जनरेशन मी थी तब तक तो ठीक थी टीएनए में, उसके बाद से बिगड़ गई है, बदमाश हो गई है। प्रीप्रो ने लिखा है कि darby allin buried, yes ये तो मैं कहना चाहूंगा, बट ये तब होता ना जब यही सेम मैच एग्जैक्टली ऐसा का ऐसा डब्ल्यू डब्ल्यू में हुआ होता। AEW में ऐसा कुछ काउंट नहीं होता, नहीं नहीं नहीं, ये सिर्फ डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए, ठीक है। प्रीतम विश्वास ने लिखा honest opinion, AEW is going to be the next TNA, they are too much dependent on established superstar. ये तो मैंने कम्युनिटी पोस्ट में भी डाला था कि किस तरह से AEW ने पहले कहा था कि नहीं नहीं हम WWE से सुपरस्टार नहीं, नहीं तुम्हें लेने पड़ेंगे, टेलीविजन जब तक तुमको देना पड़ेगा तुमको ऐसे स्टार्स पे रिलाई करना पड़ेगा नो मैटर what. आप उनको लेकर किसी और को स्टैब्लिश करवा सकते हो वो अलग बात है, but they are going to be next TNA, हाँ that's a tough choice. कभी कभी लगता था मेरे को, लेकिन जिस तरह से इस समय सुपरस्टार्स जा रहे हैं ना, जो सुपरस्टार्स के अंदर हंगर दिखती है, उनके अंदर डिजायर दिखता है। समझ रहे हो? adam cole और daniel bryan के रिएक्शन से आप पता लगा सकते हो कि how much AEW is when it comes to pro wrestling hardcore industry. समझ रहे हो? जो कैजुअल फैंस है वो WWE वाले, मैं वो वाली बात नहीं कर रहा, लेकिन जो बिल्कुल ही हार्डकोर wrestling फैंस है जिनको एज सच बहुत ज्यादा टाइम मिलता है wrestling देखने का, उनके लिए AEW is so good कि बहुत मुश्किल है टीएनए बनना until and unless egos collide ना हो। जैसा कि अभी रिसेंटली बाबा रे डडली ने कमेंट किया था। ऑफ कोर्स वो कमेंट आपको कहीं पता नहीं चला होगा क्योंकि वो aew के थोड़ा अगेंस्ट में था, और जब aew के थोड़ा अगेंस्ट में होता है वो बहुत रेयरली रिपोर्ट होता है, वो बहुत रेयरली आपको कहीं किसी वेबसाइट में मिलेगा, कोई सोशल मीडिया उसको ज़्यादातर कवर नहीं करता। बेसिकली बाबा रे डडली ने ये बताया था कि जो वो यंग बक्स वाला मैच था वो ऑफकोर्स स्पॉट फर्स्ट था, वो wrestling match नहीं था। और उन्होंने ये भी बताया कि ईगोस aew में बहुत जल्दी आने वाली है, कोलाइड करने वाली है, और उन्होंने ऑलरेडी ऐसे इश्यूज सुन रखे हैं बैक स्टेज से होते हुए जिसके बारे में ज़्यादा बातें नहीं होती। डर्ट शीट और आईडब्ल्यूसी यानी कि इंटरनेट wrestling कम्युनिटी इस बारे में बात नहीं करती, which is very sad, because अगर आप मॉन्स्टर को खाना खिलाते रहोगे तो वो मॉन्स्टर एक दिन आपको भी खा सकता है। Because दूसरों के ऊपर आप कीचड़ उछालते रहोगे ठीक है, लेकिन जब आपके ऊपर भी उछल रही है तो आपको उसको भी साफ करना होगा अगर आपको जीतना है वॉर तो। बट ये, ये बुली रे के थॉट्स थे। हम्म, he is definitely going to bully AEW। <laughs> But नहीं, mick foley की बात कर लेते हैं थोड़ा। अब AEW fans को थोड़ा बुरा ना लग जाए तो थोड़ा WWE fans को बुरा लगवा देते हैं। देखो सबको बुरा लगना चाहिए बराबर। हाँ तो ए, mick foley ने ये रिसेंटली वीडियो डाली थी जो कि काफी ट्रेंड हो गई, उसकी वजह से mick foley भी आज ट्रेंड हुए थे। उन्होंने बताया कि all elite wrestling pay per view के बाद ऑफ कोर्स उन्हें रियलाइज हुआ कि WWE need some change. वो अगर aew की कंपटीशन नहीं मानती तो बहुत बड़ी गड़बड़ी कर रहे हैं, जो कि मेरे को लगता है। और उन्होंने ये भी बताया कि इस समय WWE is not the only place जहां पर जो नए टैलेंट होंगे वो जाने के लिए इंस्पायर होंगे। तो ये जो सीधा सीधा था ऑफकोर्स WWE के हेडक्वार्टर्स में हर जगह फैल गई होगी बात कि किस तरह से mick foley ने कहा। And I respect that, because अगर कोई भी बैठा हो अपने हेडफोन में गाने सुनते हुए ये ट्वीट लिख देता, मैं नहीं मानता, बट mick foley है यार, वो उसको wrestling इंडस्ट्री की नॉलेज है। एंड देखो all elite wrestling जो कि मेरे को नहीं पसंद, ठीक है, बट मैं फिर भी कह सकता हूँ कि जो all elite wrestling का ऑल आउट पे पर व्यू था उसके बाद जो ड्रॉप आया एक्साइटमेंट में, हाइप में, जैसे ही रॉ I, it was sad. अगर यही विंस मैकमैहन अगर सही में aew को कंपटीशन मानते तो रॉ में कुछ धमाका होता, फैंस को और मोटिवेट करते ताकि डायनामाइट में वो कुछ और अलग करते, ताकि फिर हम स्मैकडाउन में कुछ और अलग करते। और maybe they just lost hope on Monday Night Raw. Monday Night Raw उनसे नहीं हो रही, संभल रही। बट खैर I agree with mick foley. देखो अगर दूसरों के कंपटीशन नहीं समझते कोई बात नहीं, बट मेरे को कहीं ना कहीं अंदर से लगता है कि इस समय माना कि WWE ही वो wrestling है जो कि एक wrestling को होना चाहिए। बट अगर ऑडियंस बदल रही है, अगर ऑडियंस को वो स्टाइल पसंद आ रहा है देन वो दिन दूर नहीं जब आपको भी कंटेंट चेंज करना पड़ सकता है। जो कि मेरे को लगता है रॉ में थोड़ा इन्होंने ट्राई भी किया था। मेरे को लगता है कि wrestling वाइज जो है, ये थोड़ा अब कर रहे हैं, थोड़ा वर्क रेट बढ़वा रहे हैं सुपरस्टार्स का। इन्होंने टैग टीम को सोचो कितनी बड़ी इंपॉर्टेंस दी इस मंडे नाइट रॉ में और उनकी फिर wrestling को भी तो कर तो रहे हैं बट वही है ना AEW वालों को लाइव शोज नहीं देने पड़ते डब्ल्यू वालों को देने पड़ते हैं, जिसके चलते उनको वर्क रेट बढ़ाना थोड़ा मुश्किल होगा और ये चीज़ लोग ज़्यादा समझते नहीं है। बंदा इतना ट्रैवल करे और फिर हर दिन परफॉर्म करे it is not easy icon killer ने लिखा है कि thanks for the 130 dislikes he deserves it okay ये जो पिछली वीडियो थी I think AEW वाली हाँ तो जिसमें लोगों को मेरे ओपिनियंस पसंद नहीं आए थे। वाओ what a sadness लोगों को मेरे ओपिनियन पसंद नहीं आए, लोगों को ये गुस्सा था कि इसको पसंद क्यों नहीं आई चीज़। I never I never understand this अगर तुमको मटर पनीर की सब्ज़ी पसंद नहीं है, इसका ये मतलब नहीं है कि मैं तुम्हें चाकू मार दूँ कि तुम्हें यार मटर पनीर की सब्ज़ी क्यों नहीं पसंद। खच आउट <laughs> हालाँकि हालाँकि ऐसा नहीं है कि I was not expecting this मैंने AEW fan से कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट कर लिया था। मेरे को लगा था एटलीस्ट 200, 300, 500 डिसलाइक्स तो आने चाहिए थे अगर सही में AEW के फ़ैन होते तो। जितना मैंने 2017 से इंटरनेट के कल्चर को समझा है 500 डिसलाइक्स तो बनते थे। 500 से कम में मैं राज़ी नहीं था। मेरे को अभी भी थोड़ी दुखी सी हो रही कि बस इतने ही। तो अगर आप भी असली AEW fan है और अगर आपके अंदर हिम्मत है तो प्लीज़ 500 हज़ार डिसलाइक तो मारो, दम तो दिखाओ थोड़ा। आपको रीजन चाहिए तो ये ले लो, AEW टट्टी है, <laughs> AEW कभी कुछ नहीं उखाड़ पाएगी, विंस मैकमैहन उसे खरीद लेगी एक दिन। भाई 2017 से हूं मैं इधर। Roman reigns को हेट करने से लेकर Roman reigns को बेस्ट सुपरस्टार बनाने तक का सफर मैंने झेला है। Roman reigns के फ़ैन से गालियां खाई हैं, Roman reigns के हेटर्स से भी गालियां खा रहा हूँ। एंड uh, मेरे को लगता है कि अंदर से मेरे को उसमें मजा भी आता है। <laughs> मतलब जब थोड़ा कांस्टेंट चल रहा होता है ना, कुछ ज्यादा चटपटा नहीं हो रहा था, तो मेरे को बोरिंग सी लगती है भाई। सो ये <laughs> फालतू का AEW कचरा AEW बाहर में जाए AEW। एनीवेज I hope कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आई तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। और अगर आप AEW fan है तो आपको लाइक करने की जरूरत नहीं, आपको डिसलाइक करना, ठीक है।
Wrestling फैंस को पास बुलाया, मीठे शब्दों से सबका दिल था चुराया, अपने नाम का सच टम था बनाया, दो लाख का इसने परिवार था जुटाया। पर समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।